हालो एवरीवान, वेलकम टो माई चैनल तनुजबाय स्टडीज, कैसी चल रही आप लोगों की पढ़ाई, एक्दम जोर शोर से, बताना मुझे कॉमन सेक्शन में, और आज हम ले रहे हैं, नेक्स्ट पार्ट ऑफ एनिमल टिशू, एट इस वाट, आर्थवर्म, आर्थवर् इससे बटर है कि हम उसे पढ़ी ले, राइट, इसलिए हम आर्थवर्म को पढ़ लेते हैं, और सबसे पहले हम आर्थवर्म के मॉफोलोजी को देखने वाले हैं, तो सबसे पहले तो इसका थोड़ा सा क्लासिफिकेशन के पॉइंट अफ यू से देख लेते हैं, अगर हम इस फाइलम को बिलॉंग करता है, इट बिलॉंग स्टू अनिलीडा, राइट, सिर्फ क्लास की बात कर रहे हैं, कि इसको बिलॉंग करता है, ओलिगोकीटा, कि इसको बिलॉंग करता है, ओलिगोकीटा, ओके, और डिरेक्ट हम इसकी बात करते हैं, कि इसमें जीनस कौन सा हो तो इस इस जी जीनस एन स्पीशी यह तो एक लासिफिकेशन की बात हो गई अब हम इसकी मॉफलोजी देखेंगे उससे पहले एक छूट असा ओवर्व्यू देखते हैं कि आर्थ्वम को हम फार्मर फ्रेंड भी बोलते हैं द्टीज वार्मर फ्रेंड टीज यह उसको हम इसकी त्रीजबर मॉखेशन की थे जहले घ्रल जाता हैं एक तो अलय चुछछ ऐन्हार देखे ळीशन कहली कांव को एक घ्यामा थिकव नहां थे पोडावार चा और सएड़री व्यूम सेट्टे सटिव एक दिए क्टाडिजल aeration करता है और जाधा air जाएगी जितना जाधा air जाएगी उतना जाधा root को aeration होगा and root की growth और जाधा अच्छी हो जाएगी so this is how this sorry this earthworm help in farmer for their cropping and all that ठीक है तो crop की yield को बढ़ाता है क्योंकि उनकी growth अच्छी कर देता है तो क्या कर रहा है it increase the porosity okay porosity as well as aeration so this is also called as the wormy composting मतलब क्या wormy compost क्या होता है जिसमें बहुत सारे earthworm है इसको market से भी ला सकते और इसको अपनी soil में add कर देते हैं तो यह हमारी soil की जो fertility rate उसको बढ़ा देता है तो this wormy compost is actually what a mixture of या फिर क्या है earthworm है बहुत सारे earthworm है ठीक है clear है अब बात कर लेते हैं इसकी morphology की तो सबसे पहले अगर हम एक earthworm की structure को देखे तो मैं points में ही बात करने वाली हो पहला कैसी दिखती है cylindrical body कैसी दिखती है cylindrical body है दूसरा कैसा दिखता है reddish it is looking like a reddish brown in color अब question आता है why it is look like red reddish क्यों दिखता है क्योंकि इसके अंदर जो blood में हीमोग्लोबिन होता है जो हीमोगोबिन होता है वो directly किस में dissolve होता है it dissolve in plasma rather than rather than in RBC हमारा blood का जो हीमोग्लोबिन वो किस में होता RBC इसलिए मारी RBC is red color की है बट यहां पर हीमोग्लोबिन directly plasma में dissolve होता है rather than RBC, इसलिए पूरा body ही red color का दिखाई देता है, ठीक है? थार्ड इसका एक main feature, main feature, क्या feature है? Metamerism, it shows the metamerism, मतलब क्या? सारा जो भी पूरा body है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ Whole body is divided into segments, whole body is divided into segments, ठीक है? and each segment is called metamer, metamers, okay? अब इन metamers की खाजियत क्या है? except few organ, जैसे कि reproductive organ, इनको हटा कि बाकी सारी organ, इन सब में repeat होते हैं मतलब कि अगर एक में है वो organ, तो दूसरे में भी होगा सब में वो organ repeat होता है, okay? same organ रहते हैं, हर segment में, हर metamers में that's why this is called metamerism okay? and यह metamers कितनी होते हैं, around 100 to 120 number में होते हैं मतलब पूरा body segment जो है, वो करीब 100 to 120 segments में divided होता है this is the important feature, यह याद रखना metamerism के उपर question बहुत बार आता है ठीक है? okay, now अगर हम इसके body की covering की बात करें body के उपर क्या covering होती है? so body is covered by या इसका above, मतलब पूरी covering के उपर क्या present होता है? एक non-cellular cuticle present होता है okay, क्या present होता है? non-cellular cuticle, आप देखो के पूरा ना जो है ब्राउनी रेडिश तो दिखता ही है पर उसके पर एक layer होती है, which is called cuticle इस cuticle के नीचे, इसके नीचे अब क्या-क्या मिलेगा हमें? epidermis मिलेगा okay, we will get the epidermis उसके साथ ही हमें two muscle layer मिलेंगी two muscle layer we will get okay, यह muscle layer कैसी होती है, एक तो इसमें circular होती है और एक इसमें longitudinal होती है, ठीक है? याद रखना circular होती है और longitudinal होती है and the third thing we will get celomic epithelium okay, यह इसके नीचे यह तीनों चीज प्रेजेंट होगी, किसके नीचे? cuticle के नीचे, अब एक पॉइंट धिहान रखना यह जो epidermis है, actual में, क्योंकि हम animal tissue पढ़ चुके है दन्त भी शूट, मतलब talk about it और हमें पता होना चाहिए epidermis कौन सा वाला epithelial cell है? it is the columnar, columnar epithelial cell okay, columnar epithelial होता है, जिसके अंदर बहुत सारी secretary glands present होती है, okay confused नहीं होना है, समझ में आ रहा है ना, क्या बोला, body की covering cuticle, उसके नीचे epidermis है epidermis, actual में कौन सा है, columnar epithelial जिसके अंदर बहुत सारी secretary glands होती है, उसे के साथी दो muscle layer होती है, एक circular, एक मतलब, जिससे सपोज यह पूरा आर्थवर्म है, एक circular में होगी, एक longitudinal में होगी, और सीलों में epithelium present होती है, ठीक है ना, ओके यहां तक तो हो गया, ना बात करते हैं, और points के बारे में, अगर हम इसमें, आर्थवर्म में देखे कि इसके अपर और लोर सर्फेस, यह हम बोल सकते हैं, डॉर्सल और वेंटर सर्फेस को कैसे identify करेंगे, तो इसके डॉर्सल जो सर्फेस है, उस पर हमें क्या मिलेगा, एक मिड लाइन मिलेगी, एक डांक मिड लाइन हमको दिखाई देगी, पूरी प्रामिनेंट, जो पूरे लॉंगिटुडिण एक्सेस पे रन कर रही है, मतलब पूरे इसके अपर ऐसे डार्क, मिड लाइन हमें, दिखाई देगी, ठीक है, यह मिड लाइन एक्षली में होती क्या है, इस इस ही ब्लाड वेसल, इस इस दी ब्ला की बात जब हम इसका री प्रोडक्टिफ जिस्टम पढ़ेंगे वहां पेसके बारे में detail में बात करेंगे कौन-कौन सी जनाइटल ओपनिंग प्रेजन होती है सिफितना धियान लगो बहुत सारी जनाइटल ओपनिंग प्रेजन फोती है ठीक है दूरी एक आड़ चीज यह ज बीच में भी एक मिड़ लाइन होगी, क्या होती है, हर सेगमें बीच में एक मिड़ लाइन होती है, like this, like this, हाना, यह जो मिड़ लाइन है, यह मिड़ लाइन, on each सेगमेंट, और उसके भी मिडल में है, हाना, मिडल में है, this is S-shaped, and इसको हम क्या बोलते है, सीटे, क्या बोलते सीटे एंदे थेल्प इन लोको मुशन没 करता है लोको मोशन में बढ़ सीटे हैं सिटे आता क्लाइट अलम् होता क्या है उसके बारे में बात करते हैं सो डवं यहां तक हा तो पहले हम आते हैं सबसे पहले हम इसके फेर्स्ट पोर्शन की देखते हैं को सक्षड़ग होता है अर्तवां आरथवं का जो एंटीरियर पार्ट है इंटीर यनिकést जहां से म Trun हो रहा है जहां से mouth वहां interior part में यहां पे ठीक है this is the यहां से mouth start हो रहा है mouth present है यहां पर एक और flap like structure present होती है this flap like structure जिसको हम क्या बोलते हैं this is called peristomium sorry sorry prostomium sorry sorry prostomium ठीक है यहां पे ही क्या present होता है यह mouth present होता है and यह prostomium क्या करता है यह इसकी covering का काम करता है एक तो इसको माउथ को protect करने का काम करता है और दूसरा क्या काम करता है because earthworm क्या है it's a a broying animal मतला ब्रो करता है soil के अंदर उसको जाना है अब युब बॉइ अन्दर जाना एक आप अपर से, फ्लाप लाप स्ट्रॉक्चर है उपर से, एक तो मॉठ नो स्ट्पाराइगा, युज भी की सीदह मॉठ में नहीं जाएगी और भॉड वीको तरभी और्टा आपके, नियुद आपके रस्टा है और रस्ता बनायेगा, एक वे करते हैं इसका जो फॉर्स्ट सेग्मेंट होता है इसका जो बॉड़ी का फॉर्स सेग्मेंट होता है इसको बोलते हैं पैरिस्टोमियम ओके याद रखना इसका क्या रोल है प्रोटेक्ट माउथ और कवर माउथ आप बोल सकते हैं प्रोटेक के जगे आप कवर भी लिख सकते हो and act as wedge wedge की तरह act करता है यानि cracks करता है cracks in soil okay ठीक है now आप देखो इस earthworm के आगे की body हम बनाते हैं and then i will let you know this first part this first segment is called peristomium first segment इसको हम बकल सेगमेंट भी बोलते हैं यानि कि यह क्या है इस यह जो mouth है यह किसमे open हो रहा है कि बकल कैवीटी में open हो रहा है जैसे हमारा माउथ हमारी बकल कैवीटी में open हो रहा है ऐसी इसका जो first segment this is called peristomium जहां पे बकल सेगमेंट open हो रहा है इसी के साथ ही इसका last part जो अगर हम बात करें इस लास्ट सेगमेंट यह लास्ट सेगमेंट क्या होता है इस इस दी एनस राइट तो क्या हुआ लास्ट सेगमेंट इस एनस चीक है आप यहां पर देखते हैं इसका 14th 15th and 16th सेगमेंट ओके यहां पर बीच में कहीं यह 14 15 and 16 कौन कौन सा 14 15 and 16 यह पूरा एक सेगमेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं क्लाइटेलम ओके क्या बोलते हैं क्लाइटेलम दिस इस दी आक्शली सेगमेंट जहां पर क्या होगा फोर्टिलाजेशन होता है okay here fertilization takes place and which results in formation of cocoon और जहां पर क्या बनता है cocoon जिसके अंदर baby earthworms बनते हैं बहुत सारे baby worms बनते हैं तो यह धिहान रखना क्या बोलते हैं इसको clitealum okay clitealum fine 14 15 16 segment now on the position of this clitealum the whole body whole body divided into three parts three parts में पूरी body divided होती है क्या क्या बोलेंगे these three parts one is pre clitealum okay यानि कि यानि कि क्या हो गया one से 13 तक का जो segment है that is pre clitealum फिर आ जाएगा clitealum इसमें हमारा क्या है 14 तो 16th segment and third is post clitealum okay जिसमें 16th से until मतलब जो भी जितने भी segments है उतने segments इसमें cover होती है clear है ना pre clitealum clitealum and post clitealum ठीक है क्या बात करी cylindrical body है covering क्या है middle line है ventral पे genital openings present है उसके बाद हम बात कर रहे है इसमें की एंटेर पार्ट पे यह माउथ है posteomium है फिर 14 15 16 segment को हम क्या बोलते हैं so are you clear with all these things यह तो अवर वर्वलोजी की बात करी है अब हम सारे अनाटमी की बात करेंगे digestive system की nervous system की circulatory system and reproductive system every kind of system we will talk about in our next coming video okay till then if you have any doubt please let me know through comment section thank you so much guys for watching this video stay motivated and bye bye take care